नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं CA Prabhakar Gupta source of tax professional के यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक अभिनंदन। दोस्तों, अगस्त का महीना भी लगभग ख़त्म होने को आ गया और अभी भी हम अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न्स को रेगुलरली और प्रॉपर तरीके से फाइल नहीं कर पा रहे। यदि हम इनकम टैक्स रिटर्न की बात करें तो I T R one, I T R two और I T R four तो लगभग दो महीने पहले फॉर्म्स आ गए थे। I T R three जो नॉर्मली बिजनेस इनकम के केस में जाती है, वो फॉर्म भी अभी एक हफ्ते पहले ही इंट्रोड्यूस हुआ। I T R five partnership firms के लिए, I T R six companies के लिए, I T R seven other persons के लिए, बोर्ड ऑफ इंडिविजुअल्स, ट्रस्ट वगैरह के लिए, उनका तो अभी कुछ पता ही नहीं कि वो फॉर्म्स कब आएंगे। दोस्तों, मुझे एक बात कभी समझ में नहीं आई कि आखिर इनकम टैक्स के फॉर्म्स को इंट्रोड्यूस करने में, डालने में, साइट के ऊपर एप्लीकेबल करने में इतना समय क्यों लगता है। ये एक क्वेश्चन मुझे कभी भी समझ नहीं आया। यदि आपको आया हो तो आप जरूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि आज मैं इसी बात के ऊपर डिस्कशन करने जा रहा हूं। दोस्तों, हम अब किस साल की आईटीआर फाइल करने जा रहे हैं? फाइनेंशियल ईयर 2021 की। फाइनेंशियल ईयर 2021 में क्या टैक्स की एप्लीकेबिलिटीज होंगी, क्या टैक्स के प्रोविजंस होंगे, किस वैल्यू पर टैक्स लगेगा, किस पर टैक्स नहीं लगेगा, इसके बारे में जो अनाउंसमेंट होती है गवर्नमेंट की तरफ से, वह कब होती है? वह होती है फर्स्ट फरवरी, जबकि बजट इंट्रोड्यूस होता है। और ये बजट कब इंट्रोड्यूस हुआ था 2021 के लिए? फर्स्ट फरवरी 2020 को, यानी कि 1 फरवरी 2020 को बजट के अंदर गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि हम ये ये बेसिकली हम प्रोविजंस को चेंज करने जा रहे हैं। उन्होंने 1 फरवरी को अनाउंस किया और नॉर्मली 15-20 मार्च तक आपको अप्रूवल भी मिल जाती है। और आप भी जानते हैं कि जो बजट में आता है लगभग मोर और लेस 80% तो अप्रूव हो ही जाता है। चलिए कोई बात नहीं, हमने मान लिया साहब 31 मार्च 2020 तक वो अप्रूव भी हो गया था। अब हमें रिटर्न कब फाइल करनी है? 1 अप्रैल 2021 के बाद, यानी कि पूरे एक साल के बाद। क्या ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि जब बजट मेरा बन चुका, मुझे सारे प्रोविजंस पता हैं कि भाई मेरे एक्ट में क्या-क्या चेंजेज हुए हैं, उसका क्या इंपैक्ट मेरी रिटर्न्स में पड़ेगा, मैं उसके अकॉर्डिंग अपने फॉर्म्स में मॉडिफिकेशन कर लूं? क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि फॉर्म कोई पहली बार बना हुआ है, फॉर्म्स तो ऑलरेडी इनकम टैक्स की साइट पे अवेलेबल होते हैं, पिछले साल के फॉर्म्स चले आ रहे थे, उसमें सिर्फ कुछ मॉडिफिकेशंस करने होते हैं, कुछ चेंजेज करने होते हैं कि भाई हाँ अब जो जो रूल्स चेंज हो गए उसके अकॉर्डिंग क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, उस इंपैक्ट को बस आपको उस फॉर्म्स के अंदर इंट्रोड्यूस करना होता है। कुछ प्रोविजंस के अकॉर्डिंग आपको उसमें से आ, कुछ रूल्स रेगुलेशन के अकॉर्डिंग कुछ पॉइंट्स हटाने होते हैं, कुछ पॉइंट्स ऐड करने होते हैं। इट मींस आपको कोई नया फॉर्म तो इंट्रोड्यूस नहीं करना, आपको आपको पहली लाइन से तो लिखना शुरू नहीं करना कि भाई ए से शुरू करके जेड तक करना है। भाई आपके पास पूरा सब कुछ लिखा हुआ है, आपको जहां जहां पे बेसिकली चेंजेज करने हैं सिर्फ आपको वो काम करना होता है। और वो काम भी पूरे इकतीस सॉरी पूरे तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर हो ही नहीं पाता इन पर। अब इसमें क्वेश्चन ये आ जाता है, कई बार लोग कहते हैं कि सब रूल्स में कई बार ड्यूरिंग द पीरियड भी चेंजेज होते हैं, तो क्या साहब अगर ड्यूरिंग द पीरियड भी चेंज हो रहे हैं तो क्या पूरा लॉ बदल गया क्या? कोई एक पॉइंट, दो पॉइंट, चार, छह, आठ, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास, कितने नोटिफिकेशंस आते हैं जो कि आपकी इनकम टैक्स की रिटर्न्स फाइलिंग पर इंपैक्ट डालते हैं। और यदि आते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ वो चेंजेज ही तो करने हैं, आपको सिर्फ रिप्लेसमेंट ही तो करनी है, आपको उसके अकॉर्डिंग मॉडिफिकेशंस ही तो करने हैं, लेकिन वो मॉडिफिकेशंस भी नहीं होते। मुझे जो लगता है वो ये है कि जी बजट आया उसके बाद सब सो गए, भैया अब हमें कुछ करना ही नहीं है, पहले 31 मार्च 2021 तक का तो पहले हम वेट कर लेते हैं, पूरे एक साल वेट करते हैं, भैया जो चेंज है उन्होंने पहले कर लो, उसके बाद ये सोचेंगे कि भाई इसके अंदर हमें क्या चेंज करने हैं, कैसे चेंज करने हैं। और जब चेंज करने बैठते हैं तो आधे सही होते हैं और आधे सही नहीं होते हैं, कोई टेस्टिंग नहीं होती, कोई प्रॉपर सिस्टम नहीं बन पाता, कैलकुलेशन मिस्टेक शुरू हो जाती हैं। और परेशान कौन होता है? एक एसएससी। आप एसएससी से कहते हो एडवांस टैक्स पेमेंट कर दो, कई बार वो नहीं टैक्स पे कर पाया, वो सोचता है कि जब सेल्फ असेसमेंट होगा मैं उसी समय पूरा टैक्स जमा करा दूंगा, लेकिन नहीं। आप कहोगे कि भाई मैं आपसे लेट फाइलिंग का इंटरेस्ट भी लूंगा, two thirty four A B C D E F G H जो भी है एक्स वाई जेड, सारे के सारे मैं पेनल्टी इंटरेस्ट सब कुछ लगा दूंगा। लेकिन क्या आज तक ऐसा हुआ है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट पे मैं इस बात की पेनल्टी लगा दूं कि साहब मैं 1 अप्रैल 2021 को अपनी आईटीआर क्यों नहीं फाइल कर पा रहा, या मैं 1 अप्रैल 2022 को जब मैं अगले साल की रिटर्न फाइल करूं तो मैं क्यों नहीं कर पा रहा। 1 अप्रैल के बाद मेरे पास पूरी अथॉरिटी है कि मैं अपनी इनकम टैक्स रिटर्न को फाइल कर पाऊं, मुझे क्यों नहीं इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने दी जा रही? मुझे क्यों 31 जुलाई तक या 30 सितंबर तक वेट करने के लिए कहा जा रहा है? क्यों मेरे को यह कहा जा रहा है कि जी आप 31 जुलाई के 31 जुलाई की अगर इंडिविजुअल के केस में नॉर्मली डेट होती है तो आप 31 जुलाई का मतलब आप 30 जून को फॉर्म्स देंगे, आप जुलाई जुलाई के महीने में अपने रिटर्न्स को फाइल कीजिए।
क्यों नहीं ये फॉर्म्स पहले दिन से, जिस दिन बजट पास हो जाए उस दिन से उस फॉर्म्स के ऊपर लगा जाता है कि भाई हाँ इस फॉर्म पे हमें अब काम करना है। सोचने वाली बात है। और इससे एसएससी को तो नुकसान है ही है, मैं समझता हूं इससे सबसे बड़ा नुकसान तो गवर्नमेंट को है। गवर्नमेंट को इसलिए है कि देखिए, आप भी जानते हैं कि इस एडवांस टैक्स जो पेमेंट करती हैं बड़ी कंपनीज करती हैं, लेकिन सेल्फ असेसमेंट टैक्स के थ्रू भी बहुत मोटी अमाउंट जमा होती है सरकार के खाते में। अब यदि सरकार इनकम टैक्स के फॉर्म्स को 1 अप्रैल 2021 से या 1 अप्रैल 2022 यानी किसी भी साल में 1 अप्रैल से ही वो इंट्रोड्यूस कर दे, तो आपके पास में रिटर्न्स फाइलिंग 1 अप्रैल से ही शुरू हो जाएगी और जिसकी टैक्स की लायबिलिटी होगी वो अपनी 1 अप्रैल के बाद वो अपना टैक्स भी जमा कराने शुरू कर देगा। रिटर्न्स भरते जाएंगे, टैक्स जमा होता जाएगा। तो आपके पास में पूरा समय होगा, आपको रेगुलर टैक्स मिलेगा, आपको अप्रैल में भी मिलेगा, आपको मई में भी मिलेगा, आपको जून में भी मिलेगा। और तीसरा सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि जैसे कि आपका फॉर्म अभी तक आया नहीं, अगर हम बात करते हैं ये अगस्त हो गया, अभी तक भी साइट चल नहीं रही, सितंबर 30 तारीख लास्ट डेट है, प्रेशर सारा है सितंबर के महीने में आएगा। रिटर्न्स में क्या होगा, दो ही चीजें होंगी, या तो रिटर्न गलत फाइल होंगे या रिटर्न फाइल ही नहीं हो पाएंगी क्योंकि सिस्टम नहीं चलेगा, उसके ऊपर इतना लोड आ जाएगा। आज 8 करोड़ लोग ITR फाइल करते हैं, 8 करोड़ लोगों को ITR फाइल करनी है और एक महीने का लगभग टाइम है। इस एक महीने में 8 करोड़ लोग, यानी कि डेली की अप्रोक्स लगाइए तो 25 से 30 लाख रिटर्न्स डेली फाइल होनी है। 25-30 लाख रिटर्न्स को डेली फाइल कीजिए, मतलब ये हो गया, अगर हम कंसल्टेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर लें तो लगभग 1 लाख 1.5 लाख सीए या कंसल्टेंट्स जो है मार्केट के अंदर जो ये काम करते हैं, तो डेली 25 से 30 रिटर्न कहां देख पाएगा वो, एक्यूरेसी कितनी बन पाएगी। फिर नोटिस आएंगे, फिर एसएससी परेशान होगा, अननेसेसरी के केस चलेंगे। अरे आप क्यों नहीं अपने डिपार्टमेंट से कहते कि जी मुझे 31 मार्च तक यानी फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से पहले पहले आपके सारे फॉर्म्स अपलोड हो जाना चाहिए, रेडी हो जाना चाहिए, ताकि जिसको रिटर्न फाइल करनी हो अपने रिटर्न को टाइम से फाइल कर दे। दोस्तों, मेरा अनुरोध है कि यदि आपसे हो सके तो मेरी इस बात को सरकार तक जरूर पहुंचाइए। क्या पता उनके कान में ये बात पहुंचे, उनको शायद ये समझ आए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि उनके अंदर इतनी समझ है। अगर समझ होती तो ये काम वो कर चुके होते, सालों से यही चलता चला आ रहा है। तो आपसे रिक्वेस्ट, इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिए अपने दोस्तों को, अपने कलीग्स को, ताकि ये वीडियो धीरे-धीरे करके सरकार के पास तक पहुंचे, सरकार इस बारे में सोचे और कोई एक अच्छा डिसीजन ले। नमस्कार।